Hello friends, welcome back to my channel. तो मैं हूं प्रीति गुप्ता और मेरा चैनल Priti creation में आज आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फर्स्ट ऑफ ऑल सभी को thank you जो आप मेरे वीडियो को इतना प्यार दे रहे हैं। दोस्तों, आज का टॉपिक देखकर आपको समझ आ ही गया होगा कि हम आज किस टॉपिक पर बात करने वाले हैं। उसके पहले मैं आपको जानकारी दे दूं, मेरे इस चैनल पर ब्यूटी पार्लर के वीडियो अपलोड होते रहते हैं। मैं ऑन फेस भी आती रहती हूँ, ब्यूटी टिप्स के वीडियो अपलोड होते रहते हैं, gharelu nuskhe अपलोड होते रहते हैं, साथ ही साथ कई बीमारियों के इलाज के नुस्खे भी अपलोड होते रहते हैं। तो अगर लगता है आपको कि मेरा चैनल थोड़ा सा भी यूज़फुल है तो आप मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, बगल पर बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए, जिससे मेरे आने वाले सारे वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके और मेरे वीडियो को अभी लाइक कीजिए। और आप चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से मुझे फॉलो कर सकते हैं। और ऑन फेस भी मेरे वीडियो अपलोड यूट्यूब पर होते रहते हैं। दोस्तों, टॉपिक देखकर आपको समझ आ रहा होगा कि पीले दांतों को मोती जैसा कैसे चमकाए। दोस्तों, हमारे इंडिया में महिलाएं और पुरुष दोनों तंबाकू, गुटखा, सिगरेट कई तरह की चीज़ों का सेवन करते हैं और इन चीज़ों के सेवन के कारण उनके दांत पीले तो ठीक ही ठीक है, उनके दांत पूरी तरह से काले और सड़ चुके होते हैं। और कई इलाज लेने के बाद कभी-कभी उन्हें दांत साफ़ करवाने के लिए डॉक्टर के पास जाना होता है और वहाँ पर दस हज़ार तक पेमेंट पे करना होता है। लेकिन आज का जो घरेलू नुस्खा है, इसमें आपको कोई भी पैसा नहीं लगेगा, सारी चीज़ें आपके किचन में बड़ी ही आसानी से अवेलेबल होगी। तो आइए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो पसंद आए तो लाइक अभी कीजिए, चैनल सब्सक्राइब अभी कीजिए, बेल आइकॉन पर क्लिक अभी कीजिए। ये वीडियो हंड्रेड परसेंट यूज़फुल होगा। आप आठ दिन इस रेमेडी का उपयोग करके अपना अनुभव कमेंट बॉक्स में मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, मैं आपके कमेंट का इंतज़ार करूँगी। दोस्तों, सबसे पहले आप देख रहे हैं मेरे हाथ में है नीम पाउडर। ये रेडीमेड नीम पाउडर है। मैं मेरे सारे फ्रेंड को सजेस्ट करूँगी कि मैं आपको एग्जांपल दे रही हूँ, लेकिन अगर आपको रियल में इसका इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए तो आप प्योर नीम की पत्ती को ले, उसे सुखाए और उसका पाउडर बनाएं और उस पाउडर को एक चम्मच के करीब इस बॉल में डाल ले। रेडीमेड में कई चीज़ें मिली हुई आती है, मैं यहाँ पर आपको एग्जांपल दे रही हूँ। देखिए दोस्तों, हमने नीम की पत्ती का उपयोग इसलिए किया है क्योंकि इसमें anti fungal, anti bacterial property होती है। यह हमारे दांत को साफ़ करने में पूरी तरह से मदद करती है। आपने सुना ही होगा, पहले के लोग जो नीम की पत्ती होती थी, नीम की जो डंठल होती थी, उससे दांत साफ़ करते थे, जिसको हम दातून बोलते हैं। आ, मतलब ब्रश भी नहीं होता था तो नीम की डंठल लेकर दांत साफ़ करते थे। तो हमने एक चम्मच नीम का पाउडर लिया है और सेकंड हमें कोलगेट लेना है, क्योंकि हम लोग कोलगेट, जब तक हमको कोलगेट का टेस्ट नहीं आता ना, हमें कोलगेट करने में भी मज़ा नहीं आता है। दोस्तों, आठ दिन में आपके दांत पूरी तरह से साफ़ हो जाएंगे अगर बहुत ज़्यादा गंदे हैं तो। अगर थोड़े से थोड़े बहुत गंदे हैं तो दो चार बार के यूज़ से ही आपके दांत साफ़ हो जाएंगे। कोलगेट में तो सारी वो प्रॉपर्टी होती है जिससे आपके दांत साफ़ हो जाए। लेकिन ये रेमेडी उन लोगों के लिए है जिनके दांत बहुत ज़्यादा काले हो गए हैं, ब्रश कर कर के भी परेशान है लेकिन साफ़ नहीं होते हैं, तंबाकू खाते हैं, गुटखा खाते हैं, कोलगेट खाते हैं, जिससे आप टोटल सारी चीज़ें खा खा के अपने दांतों को ख़राब कर लिया। मैंने यहाँ पर जो थर्ड इंग्रेडिएंट लिया है ना दोस्तों, वो लिया है मैंने बेकिंग सोडा। दोस्तों अब आप सोच रहे होंगे कि दांत साफ़ करने के लिए बेकिंग सोडा, हाँ दोस्तों बेकिंग सोडा हम कई चीज़ों में उपयोग करते हैं, हमारी ज्वेलरी वगैरह को साफ़ करने के लिए भी करते हैं, तो हम हमारे दांतों को साफ़ करने के लिए इसका उपयोग ऑफकोर्स कर सकते हैं। मैं बेकिंग सोडे का उपयोग करने के लिए इसलिए कह रही हूँ कि जिन लोगों के दांत बहुत ज़्यादा सड़ चुके हैं, ख़राब हो चुके हैं, काले हो चुके हैं और वो डॉक्टर पास दस हज़ार खर्च करना जा रहे हैं, तो आप इस रेमेडी का उपयोग एटलीस्ट टेन डेज़ कीजिए। टेन डेज़ में आप देखेंगे कि आपके दांत पूरी तरह से साफ़ हो चुके होंगे। ये पेस्ट प्रॉपर नहीं बन रहा था तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा वाटर ऐड किया है और इसे गीला किया है। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपके दांत मोती की तरह चमके, बिल्कुल आप हंसे मुस्कुराए तो आपके दांत बिल्कुल सफ़ेद सफ़ेद नज़र आए, क्योंकि क्या होता है ना, हम ऊपर से नीचे तक खूब भी सज ले, अगर हम कहीं बोले और हमारे मुंह से स्मेल आए या हमारे दांत पीले और गंदे दिखे तो हमारी पर्सनालिटी पूरी तरह से ख़राब हो जाती है, हमारी पर्सनालिटी पे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है दांतों का। तो इस प्रकार से इस रेमेडी का उपयोग करके आपको आपका ब्रश ले लेना है। ये एक पेस्ट की तरह बनेगा, बिल्कुल कोलगेट पेस्ट की तरह। मैंने यहाँ पर आप कोई सा भी पेस्ट ले सकती हैं, चाहे पतंजलि का यूज़ करती हूँ, डाबर का यूज़ करती हूँ, जो भी पेस्ट आप उपयोग करती हूँ वो ले लीजिए। और इस ब्रश की सहायता से पाँच से दस मिनट तक अच्छे अंदर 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 बाहर अंदर बाहर दांतों को ब्रश कीजिए और आठ दिन में अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए, आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह सॉल्व हो जाएगी। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friends.